अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आई है और महिला परविक्षक की वीडियो देखने के लिए आई है तो मैंने MP महिला सुपरवाईजर 2024 नाम से प्लेइलिस्ट बना के रखी है अपने चैनल पे उस प्लेइलिस्ट पे जाएए वहाँ पर आपको सारे वीडियो मिल जाएंगे महिला सुपरवाईजर 2024 ते रिलेटेड उसमें आप स्पेसली सिलेबस वाला वीडियो ठीक है बुक लिस्ट व मैंने एक बार बस दिक्र किया थो रोजगार पंजयन का लेकिन एक डिटेल में बता देती हूं आपको जल्दी से कि क्या क्या डॉक्यमेंट आपको लगेंगे क्योंकि अब नोटिफिकेशन आने ही वाला है तो आपको पहले से पता होगा तो बहुत अच्छा रहेगा और आप लोग कुछ बातों का जरूर ध्यान रखें फॉर्म भरने से पहले और यह डॉक्यमेंट तो मैं आपको बताई दे रही हूं सबसे पहले हम पढ़ाई करने में सिलेबस कंप्लीट करने में इतने बीजी हो जाते हैं इतने खो जाते हैं कि पूरे फॉर्म के डेज निका ले इस टाइब के पॉर्म रहते हैं इनको क्योंकि फिर बाद में सर्वर डाउन हो जाता है स्लो हो जाता है और आप ऐसा भी हो सकता है कि आप भर भी ना पाए और आपकी तैयारी पूरी 100% हो गई है और आप फॉर्म ना भूल जाते हैं कि अरे लास्ट देट निकल गई फ छक्ग कर लाक को अभी कभी आप चेक नहीं है तो आपका जरूरी आपको कोई आप चक्या हो सकता है तो आईए आपको मैं डॉक्युमेंट बता देती आपके पास एक रिसेंट की पासपोट साइस फोटो हुनी चाहिए आपके एक इमेल आईड़ी हुनी चाहिए है जाए ना आपका रोजगार पंजयान होना चाहिए बहुत ज्यादा मों इंपॉर्टेंट । इसके ही न तो आपका फॉर्म भर फॉर्म नहीं में रोजगार पंजन नहीं है, तो आपको दो दिन भी लग सकते हैं, फॉर्म भरने में, तो रोजगार पंजन अभी से बनवा लेना, एकदम फ्री हो जाओगे, इसके बाद 10, 12 और ग्रेजुएशन की मार्क सीट आपके पास होनी चाहिए, आपका जाती प्रमाड पत्र होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, आपके सिगनेचर होने चाहिए, कभी-कभी ऐसा होता है ना कि हम कहीं बाहर होते हैं, या कहीं वर्क में फस जाते हैं, या फिर हम किसी वज़े से फॉर्म नहीं भर पाते, तो हम किसी और को भी फॉर्म भरने के लिए बोल सकते हैं, तो आप अपना signature भी उसमें consider कर सकते हैं कि हाँ ठीक है आपको signature आपके ही लगेंगे तो आप किसी खुद form भरो या किसी और से भरवा हो या आप कहीं भी हो तो आपको form भर जाएगा तो ये सारी चीज़ें आपको बिल्कुल ready रखनी है form भरने के लिए और ये सारी चीज़ों आता है तो आप form भर भाए ठीक है आप लोग class के लिए बोल रहे थे और daily target के लिए बोल रहे थे तो बिल्कुल आप यह मैं सोचे कि यार मैं आपको पढ़ा क्यों नहीं रही हूं आपको मैंने कुछ सोच के ही बोला है कुछ तो प्लान कर रही होंगी ना आपके लिए तो अभी जो आपको बोला है आप वो करिये हम लोग करेंगे मैं अच्छा सा कुछ प्लान कर रही हूं आपके लिए तो हम लोग वैसे कुछ करेंगे पर आपको जितना मैंने बोला है कि आपको कैसे पढ़ना है और क्या क्या चीजे करनी यह सारी चीजे आप कर लिजे जो अच्छा वीडियो पर लेकर आ सकते हो आपके लिए और जो अभी आपको बोला वो करिये और यह डॉक्यूमेंट रेडी करके रख लीजिए ठीक है बहुत ज़्यादा जरूरी है कि यह सारी चीजे आपके पास कंप्लीट होनी चाहिए आपको वीडियो अच्छा लगा होगा वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करदेने श्येर कर Дेना मिलते है नेक्स वीडियो में तब तक के लिए 5